स्वागत है आपका Great Nation News में खबर तेज पर। Avengers: Endgame के क्रेज के बीच अखिलेश यादव बोले, अब बीजेपी का होगा इंडगेम। अवेंजर्स फिल्म की टिकट के लिए पूरी दुनिया में दर्शकों के बीच होड़ लगी हुई है। इस बीच समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव ने भी शुक्रवार को अपने अलग वर्जन के इंडगेम को लेकर ट्वीट किया। यूपी बोर्ड दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट बिना इंटरनेट कर पाएंगे चेक। यूपी बोर्ड रिजल्ट आज जारी कर दिया जाएगा। यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा का रिजल्ट आज साढ़े बारह बजे जारी किया जाएगा। दसवीं और बारहवीं की परीक्षा का रिजल्ट बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी होगा। इस वेबसाइट के अलावा स्टूडेंट्स अपना result U P results dot N I C dot in पर भी चेक कर पाएंगे। पिता मुकेश Ambani ने कांग्रेस प्रत्याशी का समर्थन किया तो पुत्र अनंत ने मोदी की रैली में शिरकत की। उद्योगपति मुकेश Ambani ने कुछ दिन पहले मुंबई दक्षिण लोकसभा सीट से कांग्रेस उम्मीदवार मिलिंद देवड़ा का समर्थन किया था और अब उनके बेटे अनंत शुक्रवार को यहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चुनावी रैली में श्रोताओं में बैठे दिखे। और ब्रिटेन में जलवायु परिवर्तन को लेकर जारी विरोध प्रदर्शन के बीच प्रदर्शनकारियों ने लंदन स्टॉक एक्सचेंज की ओर रुख किया। जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए तत्काल कार्रवाई की मांग कर रहे एक्सटिंक्शन रिवेलियन के सदस्यों ने डॉकलैंड लाइव रेलवे पर ट्रेनों के ऊपर खड़े होकर कैनरी व्हार्फ में ट्रेनों को भी बाधित कर दिया। इसके अलावा प्रदर्शनकारी Oxford Street, Parliament Square, Waterloo Bridge सहित हाई प्रोफाइल इलाकों में प्रदर्शन करने बैठ गए। इस स्थिति में राजधानी लंदन ठहर सी गई थी। पुलिस ने इस मामले में एक हजार से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया। वहीं समूह के सदस्यों ने कहा कि दुनिया में सबसे अधिक पर्यावरण विनाशकारी कंपनियों में से कई लंदन स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टिंग है। हम चाहते हैं कि सरकार जलवायु और पारिस्थितिक आपातकाल की घोषणा करे, जैव विविधता को रोकने के लिए कार्य करे और दो हज़ार पच्चीस तक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करे। और एक ताजा रिसर्च के अनुसार खाने की चीजें एल्यूमिनियम फॉइल, प्लास्टिक और प्लास्टिक के डिब्बों में पैक करना एक तरह से हमारी आदत बन चुकी है, मगर किसी चीज के फायदे नुकसान जाने बगैर उसका आदी बनना आपको भारी पड़ सकता है। एल्यूमिनियम फॉइल में खाना रखने से गंभीर स्वास्थ्य नुकसान होते हैं। जब खाने की चीजें उस मटेरियल के संपर्क में आती हैं जिसमें उन्हें पैक किया जाता है तो उस मटेरियल की क्वालिटी खाने में आने लगती है, खासकर तब जब खाना गर्म होता है। लेकिन जब हम खाने की चीजें प्लास्टिक या एल्यूमिनियम फॉइल में पैक करते हैं तो नुकसान पहुंचाने वाले केमिकल खाने में मिल जाते हैं। प्लास्टिक से जीनो एस्ट्रोजन नाम के खतरनाक रसायन निकलते हैं, जिससे हार्मोनल गड़बड़ी पैदा हो जाती है। खासकर बच्चों की ग्रोथ में बहुत बाधा आती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुरक्षित प्लास्टिक जैसी कोई चीज नहीं होती। इतना ही नहीं, फूड पैकेजिंग के लिए भी प्लास्टिक का इस्तेमाल सीधा आपको नुकसान पहुंचाता है। Great Nation News में खबर तेज में अभी इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए आपका अपना Great Nation News.